नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Teacher's Way पे। BREAKING NEWS, NCTE की मीटिंग क्या समाप्त हो गई है, है? क्या फैसला आ गया है, इसके बारे में बात करेंगे। क्या रहा कल का जो आंदोलन था, जो प्रोटेस्ट था सड़कों पे उतरकर। एक बात तो मैं कहना चाहूंगा आप सभी लोगों से कि अब अगर जो इकट्ठे नहीं हुए, आप आंदोलन में नहीं पहुंच पा रहे हो, वो अलग बात है। आप ट्वीट से, घर बैठे ट्विटर से सपोर्ट समर्थन कर सकते हो। और सत्यम पाठक, मैं दस देता हूं इस लड़के की, जिस हिम्मत में सत्यम पाठक को आज से नहीं फॉलो कर रहा हूं, ये केस जब से चल रहा है, जब से सत्यम पाठक लड़का इस केस से जुड़ा, तब से एक बार मेरी बात भी हुई थी, लेकिन नतीजे आने के बाद बीएड सोए हुए थे, बीएड अभ्यर्थी सोए हुए थे, डीएलएड वाले, बीटीसी वाले मेहनत कर रहे थे कोर्ट में, सरकारें भी सोई हुई थी, लेकिन नतीजे आने के बाद बीएड अभ्यर्थी जगे हैं। खैर, अभी भी आपके पास मौका है, अपने हक को ले सकते हो, क्योंकि सरकारों के ऊपर जो प्रेशर बना है ना, कुकर जो होता है ना, जब प्रेशर बनता है तो फटता है, तो यही मौका है, चुनाव भी है और अभी नहीं, और इतना आसान नहीं अध्यादेश पास कराना। हम भी बोल दे रहे हैं, आप भी बोल दे रहे हो, सत्यम पाठक भी बोल दे रहे हैं, लेकिन अगर जो प्रेशर लगातार बनाए रखोगे तो कुछ भी हो सकता है, बिल्कुल। और थोड़ा सा भी ढीला करे, सरकारें भी देखेंगी, चुनाव खत्म हुआ, फैसला सब खत्म हो जाएगा, ठंडे बस्ते में चला जाएगा। तो शांत मत होने देना, अगर जो सड़कों पे नहीं तो ट्विटर पे डेली ट्वीट करते रहना। तो आइए बात कर लेते हैं NCTE की मीटिंग के बारे में। सबसे पहले कल जो प्रोटेस्ट हुआ एससीईआरटी पे क्यों गया गया था, रीजन ये था कि एससीईआरटी के जो हेड है वो भी जाने वाले हैं NCTE की बैठक में शामिल। तो जो भी हमारे सत्यम पाठक थे, उन्होंने जो भी बच्चों की प्रॉब्लम से बीएड वालों की, वो उन्होंने उनके जो भी चेयरमैन है उनको दिया और वो जाके वहां पे बीएड वालों की राय रखने वाले हैं। तो NCTE को आज बैठक होने वाली थी, इसको लेकर सबसे पहले बीएड अभ्यर्थियों ने पीआरटी में शामिल करने की मांग। ये लखनऊ का न्यूज की कटिंग है जो कल हुआ था। एक दुर्गेश कुमार नाम के हैं, ये फर्जी फर्जी खबर डालते रहते हैं जो वायरल भी हो जाती है तेजी से। इन्होंने लिखा NCTE की साढ़े छह बजे वाली बैठक संपन्न हुआ। बैठक में सर्वसम्मति से निर्णय लिया गया कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला न्यायोचित है। सुप्रीम कोर्ट का सम्मान करते हुए 2018 के गजट को रद्द कर दिया गया है और 2018 के बाद जो भी बीएड अभ्यर्थी हैं उनकी सीटेट क्लास एक से पांच का तक का सर्टिफिकेट को रद्द किया जाता है। इस संबंध में NCTE जल्द लेटर जारी करेगी। बिल्कुल ये एकदम फर्जी है। फेसबुक पे बहुत सारे ग्रुप्स है, बहुत सारी जगहों पे ये वायरल हो रहा है, बिल्कुल ये फर्जी है। अभी तक मीटिंग हो रही है कि नहीं, इसकी भी न्यूज निकल के नहीं है, चूंकि मीटिंग आज होने वाली थी।
मीटिंग आज होने वाली है। और मैं ये भी दावे के साथ कह सकता हूं कि वन वीक वन वीक के अंदर NCTE की तरफ से या गवर्नमेंट की तरफ से कुछ न कुछ ऑफिशियल नोटिस निकल के जरूर आएगी बीएड डिग्री धारकों को लेकर। लेकिन मैं एक बात और बोलता हूं, हिम्मत नहीं खोना, लगे रहना। अगर जो ट्विटर पे घर बैठ के सपोर्ट कर सकते हो तो वो काम कम से कम करते रहो, ठीक है। आइए बात कर लेते हैं आगे के बारे में। अभी देखो आज के लिए ट्विटर कैंपेन आज से, जब आप वीडियो देख रहे हो अभी से, ये सत्यम पाठक सर ने बनाया है जो ट्विटर कैंपेन आज करना 18 अगस्त को 12 बजे से लगातार आपको ट्वीट करते रहना, यानी कि ट्विटर का ये जो मीडियम है इससे आप हमेशा लाइमलाइट में बने रह सकते हो। मुद्दे को शांत ठंडे बस्ते में नहीं जाने देना है। कल का प्रोटेस्ट सक्सेसफुल इसलिए कहेंगे, हाँ मानते हैं सरकार की तरफ से कोई ठोस वो नहीं आया, लेकिन हम बीएड का जो मुद्दा है उसको न्यूज रूम तक पहुंचाने में सफल हुए, यानी कि हर एक यहां तक कि ऊपर के तबके में सब कुछ जान के कि हाँ ऐसा भी कोई मुद्दा है और छात्रों के साथ गलत हुआ है। अभी जो ट्विटर आपको ट्वीट करना है अभी से, hashtag B Ed protest, hashtag B Ed protest for PRT, ये आपको ट्वीट करना है, hashtag B Ed protest for PRT. आज 12 बजे से शुरू है, तो अभी सभी लोग जो लोग ट्विटर चलाते हो, hashtag B Ed protest for PRT ये आपका ट्विटर है। आप इसको टैग किसको कर सकते हो, योगी जी को टैग कर सकते हो, इसके बाद NCTE को टैग कर सकते हो, आप धर्मेंद्र प्रधान जो आपके फर्जी शिक्षा मंत्री हैं उनको टैग कर सकते हो। तो ये आप जरूर करना, हैशटैग बीएड पीआरटी। अभी से आप ट्विटर कैंपेन जो चल रहा है इसमें आप शामिल हो। इसके अलावा बात करें और सारी चीजें हैं, अगर जो मैं बात करूं मांगे क्या क्या है, इसको मैं आपको दिखाना चाहूंगा एक बार, ठीक है। इसको मैं दिखाना चाहूंगा जो कल एक रिपोर्ट जो चिट्ठी बच्चों के द्वारा भेजी जा रही है शिक्षा मंत्री को, इसमें देखें बीएड अभ्यर्थियों को प्राथमिक शिक्षा विभाग में पुनर्बहाल करने तो अध्यादेश को अविलंब पारित करने के संबंध में लिखा, देश के करोड़ों बीएड अभ्यर्थियों ने राष्ट्रीय अध्यापक परीक्षा यानी कि NCTE और भारत सरकार द्वारा अट्ठाईस जून दो हजार अठारह को जो गजट जारी किया था, राजपत्र जारी किया गया था, उसमें बीएड डिग्री पूरी क्रिया है, पूरी पूरी किया है। उक्त राजपत्र के अनुसार बीएड अभ्यर्थी भी देश के प्राथमिक विद्यालय यानी कि एक से पांच तक के शिक्षक बनने की पूरी योग्यता रखते हैं। इस राजपत्र के आधार पर ही केवीएस, एनवीएस सहित विभिन्न राज्यों की प्राथमिक शिक्षा भर्ती पीआरटी में लाखों की संख्या में बीएड अभ्यर्थी शिक्षक पद पर वर्षों से कार्यरत है। लेकिन 11 अगस्त 2023 को माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने NCTE के उक्त राजपत्र को असंवैधानिक असंवैधानिक करार देने वाले राजस्थान हाईकोर्ट के 25 नवंबर 2021 के निर्णय को ही मान्य कर दिया। यानी कि NCTE के उक्त गजट को पूर्ण रूप से खारिज कर NCTE और भारत सरकार के कार्यनीतियों व विश्वसनीयता पर बुनियादी व गंभीर सवाल खड़ा किया। सरकार के ऊपर भी सवाल, सही बात है, सीधी सी बात है, खड़ा है कि आप क्यों खेल रहे हो छात्रों की जिंदगी से? आप दो लोगों को लड़ा के साबित क्या करना चाहते हो? ये BTC वर्सेस बीएड मतलब चल रहा है, 2018 से ही चल रहा है। आपने क्यों इतने वैसे मुद्दे को इतने हल्के में लिया, क्यों ऐसे जाने दिया? अगर जो पहले ये चीजें सॉल्व हो गई थी तो इतना बड़ा बखंडा ना खड़ा होता है। महोदय, सुप्रीम कोर्ट के उक्त फैसले से देश भर में हम सभी करोड़ों बीएड अभ्यर्थियों को प्राथमिक शिक्षक बनकर गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देने के फैसले के कठोर वज्रपात हुआ है। हम सभी ने उक्त संवैधानिक राजपत्र के आधार पर ही बीएड डिग्री हासिल किया ताकि देश की शिक्षा व्यवस्था की बुनियादी यानी कि प्राथमिक विद्यालयों में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान कर शिक्षा की नींव को मजबूत किया जा सके। लेकिन दुख इस बात का है कि हम करोड़ों बीएड अभ्यर्थियों में शिक्षक बनने के सपनों पर ही संस्थागत हमला हो गया है। बाकी ये पत्र है, सारा बच्चों के द्वारा भेजा जा रहा है, ठीक है। हम भी कम से कम पांच पत्र आज और कल में भेजने वाले हैं, जो भी जिनको जिनको भेजना है आप लोग भी कर सकते हैं। बाकी आज का जो ट्विटर कैंपेन है hashtag B.Ed protest in PRT, ये आप लोग जितना जल्दी हो सके करने की कोशिश करें। बाकी कोई भी न्यूज आती है तो आपको बताया जाएगा, फर्जी न्यूज पे भरोसा मत करिए कि ऐसी ऐसी चीजें हो गई। बाकी कोई भी कमेंट्स हो आपको कमेंट्स करके बता सकते हो, कुछ भी पूछना हो पूछ सकते हो, ठीक है। चलिए मिलते हैं क्लास में, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।